आरसीबी एक आल मैज जीत गई आरसीबी ने एक आल मैज जीत लिया है वो भी किसे केखलाफ जीटी केखलाफ गुजरा टाईटन्स जो कि ऐसा लगा था कि यह मुकाबले जूए जीत सकती है लेकन यहाँ पर दो मुकाबले थे आरसीवी से लेकिन जिस तरीके चेस की आर्सीवी ने आप ये सोचें दोस्वादम मनाई थे जीटी ने उसके बात में ये चेस कैसा हुआ विल जेक्स का हमने पावर देखने को मिला विल जेक्स ने 41 गैनों में सेंचुरी लगाई उसके अलावा विदाट को ली जिन्होंने उपर बहुत सवाल उठ रहे थे कि भाई इस्टागेट के ऊपर थोड़ा ध्यान दीजिए ध्यान दीजिए अब ऐसा ध्यान दिया कि 44 गै पादी में 10 चक्के अपनी पादी में तो आप यह अंदाजा लगा सकते हैं कि क्या राषित खान क्या मोरिश सर्मा और क्या नूर एहमत कुछ भी एक भी बोलर नहीं चूड़ा उन्होंने और जिस नहीं कि स्पिन गेंदवाज है जीटी की ऐसा लगता था कि शाय दिये है विल जैक्स को कि शुरुवात में फस रही थे 16 गेंदव में 16 में खिल रही थे लेकिन उसकी बात में लास्ट के 24 गेंदव में तो ऐसी आग लगा इन्होंने 24 गेंदव में विच्चा सीदा मुना दिये यह बहुत बड़ा में समस्ता फेक्टर दा यहां पर लेकर सेंस्ट